मेरे YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आज हम आपको हमारे जो प्रयोग से संबंधित कक्षा दसवीं बोर्ड के जो एग्ज़ाम में आने वाले हैं, वो प्रयोग एक आप लोगों को बताएँगे। इस प्रयोग का उद्देश्य है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, कांच के आयताकार गुटके का अपवर्तनांक ज्ञात करना अथवा प्रकाश के अपवर्तन के नियमों का सत्यापन करना। दोनों में से आप किसी भी उद्देश्य को लेकर के आप लोगों को ये प्रयोग दिया जा सकता है और आपको करना है। करने की विधि जो है लगभग लगभग दोनों में सेम है, ज़्यादा वो नहीं है। अपवर्तन के नियमों का सत्यापन करने के लिए जो गणना क्षेत्र आएगा इसमें, उसको छोड़ के बाकी सबको कर लेने से हो जाता है। तो इसके लिए आवश्यक उपकरण क्या होंगे?
जो है ये एक ड्राइंग बोर्ड लगेगा। उसके बाद उसमें आपको एक सफ़ेद कागज़ की आवश्यकता होगी इस तरह से, और उस सफ़ेद कागज़ को बोर्ड पे चिपकाए रखने के लिए आपको इस तरह से पिन की आवश्यकता होगी, और उसके बाद ये इस तरह से पिन, छोटे छोटे पिन की भी आवश्यकता होगी, और इस तरह से एक कांच का एक गुटका है जिसका हम लोगों को अपवर्तनांक ज्ञात करना है, और इसकी सहायता से हम लोग या तो कांच का अपवर्तनांक भी ज्ञात कर सकते हैं और अपवर्तनांक के नियम का सत्यापन भी कर सकते हैं। तो आपको इसके साथ साथ आपको इस तरह से पूरे कंपास बॉक्स की भी जरूरत पड़ेगी। कंपास बॉक्स का जरूरत कैसे होगा, वक्त के हिसाब से आप लोगों को दिखते जाएगा और आप लोग करते जाइएगा, ठीक है।
तो ये सब आप रख लेंगे और आगे प्रैक्टिकल कैसे करते हैं, इसका प्रयोग को कैसे करेंगे, ये मैं आपको बताते जाऊंगा। तो इस प्रयोग को करने का सिद्धांत क्या होगा, हम इसको किस तरह से किस सिद्धांत पे इसको करेंगे, ये ध्यान से देखिए। यहाँ पर जब कोई एक वर्णी प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, हम कोई भी दो माध्यम का उपयोग करेंगे, जैसे कि ये कांच का गुटका लेते हैं तो इसके बाहर तरफ हवा होता है, तो ये एक माध्यम हो गया और ये दूसरा माध्यम हो गया। तो इस तरह से आप एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम में जाएंगे, यानी कि जब कोई एकवर्णी प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। इस बात को ध्यान में रखिए आप। इसकी मुख्य ये सिद्धांत जो है यहीं पे आता है कि वह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, तथा जब प्रकाश किरण सघन से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हटकर चलने लगती है। यह घटना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। अपवर्तन किसे कहते हैं बोलने से आप लोगों को इस प्रकार से इसका परिभाषा को बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं एक बार चित्र में ले चलता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर देखिए, ये चित्र में है कि ये हो गया हमारा कांच और ये हो गया हवा। इस माध्यम से ये देखिए यहाँ पे P और O, P O किरण आपतित किरण है ये। इस आपतित किरण हवा से, माने ये है विरल माध्यम और कांच क्या है, सघन माध्यम है। जब हवा से कांच में आता है तब यह देखो अभिलंब है, ये हमारा एम एन अभिलंब है, अभिलंब की ओर झुक जाता है। देखो यहाँ पर आई का मान जितना था आर का मान उससे कम हो गया, ये इधर झुक गया है, तो ये इधर झुक गया है ना, ये डिस्टेंस देखो कम हो गया। तो इस तरह से ये क्या होता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम, यानी हवा से विरल से सघन माध्यम में जाता है तो अभिलंब की ओर झुक जाता है। परंतु जब यह सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है तो देखो यहाँ से ये दूरी जो है बढ़ गया, तो यहाँ से ये अभिलंब से दूर भागता है। ये अभिलंब है हमारा, एम डैश एन डैश ले लेते हैं इसको, तो अभिलंब से दूर भागता है। यह निर्गत किरण, तो ये निर्गत किरण जो है इसका भी हम लोग नाम रख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ से देखिए ये ले लेते हैं यहाँ पर ए, यहाँ पर ये बीच में एक पॉइंट बी ले लेते हैं और ये पॉइंट को सी ले लेते हैं। यहाँ से इस पॉइंट को ओ डैश और ये ओ, ओ डैश सी जो है निर्गत किरण हो गया, ठीक है। आपतित किरण कौन सा हो गया, ए ओ, और ओ ओ डैश जो है वह अपवर्तित किरण हो गया। इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये पूरा फिगर अगर आपको समझ में आ गया है तब हम आगे चलते हैं और इसके सिद्धांत के अनुरूप इसके आगे के कार्य को करते हैं कि प्रकाश के अपवर्तन का नियम क्या है। देखिए हम लोग यहाँ पर दो प्रयोग को कंबाइंड रूप से लेकर के चल रहे हैं कि अपवर्तन के नियम का सत्यापन करना, और यहाँ पर देखिए स्पष्ट लिखा है कांच के आयताकार गुटके का अपवर्तनांक ज्ञात करना है। तो अपवर्तन के नियम का सत्यापन करते हुए हम कांच के गुटके का अपवर्तनांक ज्ञात करेंगे। यहाँ पर जो कांच कांच का गुटका प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आपतित किरण कौन सा हो गया, ए ओ आपतित किरण हो गया, और अपवर्तित किरण ओ ओ डैश अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु, आपतन बिंदु कौन सा हो गया, ओ। आपतन बिंदु पर अभिलंब एम एन, आपतन बिंदु ओ हो गया और इस पर अभिलंब कौन सा हो गया, ओ पर अभिलंब जो है एम एन। तीनों एक ही बिंदु पर रहते हैं, यानी कि एक ही तल पर रहते हैं। ये यहाँ पर है, यहाँ पर तीनों, यहाँ पे देखिए ध्यान से तीनों एक ही तल पे। हम किसकी किसकी बात कर रहे हैं, ये वाला अभिलंब और ये बिंदु और ये आपतित किरण, ये हमारा अपवर्तित किरण, ठीक है। ये तीनों एक ही पॉइंट पर है। देखिए अभिलंब का ये हो गया, इधर से आया अभिलंब, इधर से आया आपतित किरण और इधर से जा रहा है ये अपवर्तित किरण, तीनों एक ही बिंदु पर रहते हैं। ये हमारा हो गया पहला इसका नियम। दूसरा नियम क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या, यानी कि जिसको हम लोग साइन थीटा के रूप में पढ़ते आ रहे हैं, आप लोग जानते हो, में एक निश्चित अनुपात होता है, इसे पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। अब आता है प्रयोग विधि। प्रयोग विधि कैसे करना है, मैं आपको एक वीडियो क्लिप के माध्यम से टोटल बताता हूं। आप पूरे प्रैक्टिकल को बड़े ध्यान से देखिए, यहाँ पे प्रयोग विधि हमको कैसे करना है।
तो इस तरह से पिन को लगा देंगे, पेपर इससे उड़ेगा नहीं। और इस तरह से हम लोग एक कांच का गुटका का उपयोग करेंगे अभी। और सबसे पहले इसका बाउंड्री बना लेंगे। इसकी बाउंड्री इस तरह से बनाना है, आपको बड़े बारीक से काम करना पड़ेगा, नहीं तो ये हिल डुल जाएगा तो आप लोगों को सही पोजीशन पता नहीं चलेगा। इस तरह से हम लोग इसका बाउंड्री बना लेने के बाद इसको हटा के इसको पूरा कर लेंगे और इस पर अभिलंब खींच लेंगे और आपतित किरण भी खींच लेंगे। ये इसको पूरा चौकोन करने की जरूरत नहीं, इसके कॉर्नर जो होते हैं कटे हुए रहते हैं, टेढ़ा मेढ़ा रहता है, इसलिए इसको ऐसा छोड़ा गया है। तो यहाँ पर देखिए नब्बे अंश पर, नब्बे अंश पर बनाने के लिए हम लोगों को ये अपने चांदे वांदे की सहायता से कार्य करना पड़ेगा। जैसे एक पॉइंट ले लिए यहाँ पर अभिलंब बनाने के लिए, और यहाँ पर नब्बे अंश पे हम लोग एक अभिलंब बना देंगे और इसको स्केल की सहायता से सीधा मिला लेंगे। और यहाँ पर आपतन कोण को किसी भी एंगल पर, अलग-अलग एंगल पर लेकर के हम लोगों को तीन कम से कम प्रयोग ऐसे बनाने होंगे। ऐसा तीन प्रयोग बनाएंगे। ये हमारा प्रयोग क्रमांक जैसे कि मान लिया एक है, ऐसा हम लोग तीन ठो बनाएंगे। फिलहाल तो एक बनाते हैं, सेम टू सेम इसके एंगल को चेंज करेंगे। देखिए ये वाला जो एंगल है इसको हम आपतित किरण जो है इसके कोण को चेंज कर देंगे। जैसे कि ये साइन आई है, ठीक है, ये आपतित किरण है। ये आपतित किरण जब कांच का गुटका का प्रयोग करके उपयोग करेंगे तब हम आगे इसको बढ़ाएंगे। इस पर क्या करेंगे, दो पिन इसमें गाड़ लेंगे। पिन जो है सीधा रहना चाहिए। ये हो गया पी पॉइंट, ये हो गया क्यू पॉइंट। और अब हम कांच के गुटके को उसके सही जगह पे रख करके ये रहा। आप ये दो पिन को हम इसमें से क्या हो रहा है, अपवर्तन हो रहा है। यहाँ से ये दोनों पिन का प्रतिबिंब हम इधर से देखेंगे और इस साइड से देखेंगे हम लोग। अच्छे से देखिए, ये कांच की मोटाई जो है इस साइड से हम लोग इस साइड से देखेंगे और इधर से जब देखेंगे तो दोनों पिन जहाँ सीधा दिखेगा वहीं पे और दो पिन यहाँ पर हम लोग उसके ठीक सीध में काटेंगे और उसके बाद फिर उसको हटा करके मिलाएंगे। आप देखते रहिए इसको आगे करते कैसे हैं। और ऐसा ही करते हुए हम अब इन तीनों पिन को मिलाते हुए इधर से देखेंगे, इधर से देखेंगे और उसके बाद अगला पिन को यहाँ पर गाड़ देंगे और इस तरह से ये समान हो जाएगा और यहाँ से ये दिखेगा। हाँ, अब क्या करेंगे, हम पिन को निकालते जाएंगे और उसमें राउंड लगा के उसको चिन्ह लगाते जाएंगे इस तरह से। ये हो गया पी क्यू और ये हो गया आर और ये हो गया एस। इस तरह से अब कांच के गुटका को एक बार हटा लेंगे और आप देखेंगे कि इसको हम स्केल की सहायता से इन पॉइंट को मिलाते जाएंगे, आर एस को भी। इस तरह ये कांच के गुटके के दूसरे सिरे का अभिलंब यहाँ पर ले खींच सकते हैं, चाहे तो इस तरह से इस पॉइंट को मिला करके हम लोग ये जो वाई वाला पॉइंट है इस पर हम लोग इन दोनों को ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पर हम ये सबको नामांकित कर लेते हैं। ये देखिए इसको एम कर लेते हैं और ये एन, एम एन ये अभिलंब हो गया। ये पॉइंट जहाँ पर मिल रहे हैं इसको ओ ले लेते हैं ओरिजिन, और ये पॉइंट को ले लेते हैं ओ डैश, दूसरा ओरिजिन। ठीक है, अब यहाँ पर ओ पॉइंट पर जो कोण बन रहा है किससे, आपतित किरण ए ले लेते हैं, अपवर्तित किरण यहाँ पर है, इस पॉइंट को भी एक ले लेते हैं, यहाँ पर बी ले लेते हैं, और निर्गत किरण ये हो गया सी, ये होगा हमारा निर्गत किरण। अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच के कोण को ये आर बोलेंगे हम लोग। अब क्या करेंगे, आप लोगों को जैसा कि मालूम है इसके सिद्धांत के अनुरूप म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर, साइन आई बटे साइन आर के मान को निकालने के लिए हम लोग एक विधि का उपयोग करते हैं जिसमें एक वृत्त लेकर के ओ को केंद्र लेकर के एक वृत्त लेंगे, जिससे साइन आई बटे साइन आर का जो लंब कर्ण आधार होता है उसके परिप्रेक्ष्य में इसको हल करेंगे तो इसको हमको साइन टेबल देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, हम इसको एक वृत्त खींच करके बना लेंगे। देखिए इसको इस तरह से वृत्त को जितना बड़ा करेंगे उतना अच्छा होगा। ये हो जाने के बाद मैं आप लोगों को ये बता दूं कि आप चाहें तो इसका सेट स्क्वायर का उपयोग करके आप यहाँ पर लंब डाल सकते हैं। देखिए ये लंब वाला स्थिति है, ये इस लाइन को मिला देंगे इधर से ठीक से, और ये जो पॉइंट है लंब इस पर डालेंगे। ये हो गया ई और ये एक्स, और इसी तरह से इस पर ले लेंगे हम लोग एफ वाई। इस तरह से हम लोग इस डिस्टेंस को नाप लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को नाप लेंगे, जैसे कि इसमें बना हुआ है, ये देख रहे हैं आप।
तो यहाँ पर यहाँ से जो डिस्टेंस होगा 2.4 ले लेंगे इसको।
और इसकी लंबाई को भी नाप लेते हैं।
इसकी लंबाई जो होगी एक दशमलव छः सेंटीमीटर। के बाद अब आप आते हैं अवलोकन सारणी। अवलोकन सारणी में हमने क्या किया, देखो ये जो आपने देखा अभी चित्र बनाते हुए, ये हम लोग एक पहला रीडिंग ले लिए, पहला अवलोकन कर लिए। ऐसा आपको दूसरा फिगर बनाना है, तीसरा फिगर बनाना है, यानी कि कांच के आयताकार गुटके का जो बनाना है आपको प्रयोग, ये तीन प्रयोग होंगे। इन तीन प्रयोग का इस तरह से आपको एक रीडिंग लेना है। यहाँ पर देखिए एक रीडिंग जो मैंने आपको करके बताया, इसमें क्या था, एक्स ई का मान दो दशमलव चार है और अपवर्तन कोण की सम्मुख भुजा वाई एफ का मान एक दशमलव छः है और म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर करते हैं। और साइन आई बटे साइन आर को मैं यहाँ पे बताता हूँ आप लोगों को, यह है दो दशमलव चार और एक दशमलव छः, ये हो जाएगा म्यू बराबर दो दशमलव चार भागित एक दशमलव छः बराबर आता है एक दशमलव पाँच आता है। अब साइन आई बटे साइन आर के जगह पे, कोण के जगह पे सीधा सीधा हम लोग इस मान को कैसे निकाले, इसको मैं बताता हूं आप लोगों को। देखिए यहाँ पर एक स्पष्ट चित्र बन रहा है आप लोगों को समकोण का। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से आपका एक समकोण चित्र बन रहा है। ये कोण है हमारा आई, ये ओ हो गया, ये ई हो गया और ये एक्स हो गया, ये समकोण हो गया। तो आप लोग जान रहे हैं समकोण में ये कर्ण होता है और जिस पर कोण बना हुआ रहता है वह पॉइंट आधार होता है और उसके सामने का कोण के सामने का ये वाला जो भुजा होता है ये लंब होता है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, मैं आप लोगों को इसको स्पष्ट बता दूं कि हम लोग साइन आई बटे साइन आर के जगह पे ई एक्स और एफ वाई को कैसे यूज करते हैं। हम्म, साइन आई बटे साइन आर दिखा, ये साइन आई बटे आर को यहाँ पे और एक चीज़ लिखा गया है। देखिए हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर आपतन कोण की सम्मुख भुजा की लंबाई एक्स ई बटे अपवर्तन कोण की सम्मुख भुजा की लंबाई वाई एफ। ये क्यों आया, कैसे आया, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए बड़े ध्यान से, छोटा सा चीज़ है लेकिन आप लोगों को समझना पड़ेगा। जैसे कि म्यू बराबर हमने लिखा साइन आई बटे साइन आर. अब साइन थीटा का वैल्यू क्या होता है आप लोग जान रहे हो कि लंब बटे कर्ण होता है, इसका उपयोग हमको करना है। ध्यान से देखेंगे यहाँ पर लंब क्या है हमारे लिए, यहाँ पर आप चित्र का अवलोकन करते हुए देखिए ई एक्स, ई एक्स लंब है यहाँ पर, ये वाली भुजा हमारी लंब है, और कर्ण कौन सा है, ये आपतित किरण। ध्यान से देखिए यहाँ पर ई ओ बटे आर के मामले में देखिए यहाँ पर लंब कौन सा है, यहाँ पर ये वाला लंब होगा क्योंकि ये कोण के सामने वाला भुजा होता है, ये लंब हो गया इस चित्र के लिए, इस समकोण त्रिभुज के लिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाई एफ या एफ वाई भी लिख सकते हैं, बटे इसका है ओ एफ, ओ एफ। परंतु आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर पूरे चित्र में ध्यान से देखिए ओ एफ त्रिज्या भी है और ओ एफ डैश भी त्रिज्या है। दोनों त्रिज्या होने की वजह से इसको और इसको काट देंगे तो क्या बचता है, ई एक्स बटे एफ वाई, ठीक है, जो कि हम लोग साइन आई बटे साइन आर के जगह पे डायरेक्ट ई एक्स बटे एफ वाई का उपयोग करते हैं, इसलिए हम यहाँ पर सूत्र में उसी का उपयोग करेंगे और उसका हल करेंगे। यहाँ पर देखिए ये आ गया ई एक्स बटे एफ वाई या वाई एफ, जो भी लिखेंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर देखिए इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर म्यू जो लेंगे हम लोग, अपवर्तनांक जो लेंगे ई एक्स बटे एफ वाई का उपयोग किए हैं यहाँ पर, और इस तरह से हम लोग एक दशमलव पाँच प्राप्त किए हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर एक अनुमानित एक उसका वृत्त का त्रिज्या बढ़ा करके आप और एक बार कम करके आप लोग इसको ले सकते हैं, दो रीडिंग और इस तरह से यहाँ पे दो रीडिंग आप लोगों को समझने के लिए दिया गया है, जिसमें इसका जो वैल्यू है एक दशमलव पाँच एक्यूरेट एक्यूरेट आया है। आपका प्रैक्टिकल है, आप प्रायोगिक तौर से गुजरेंगे तो हो सकता है ये कभी-कभी एक दशमलव चार पाँच भी आ जाए और ये एक दशमलव पाँच छः भी आ जाए, तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। इन मानों का हम लोग एवरेज निकालेंगे। कैसे निकालेंगे ये बड़े ध्यान से देखिए यहाँ पर। अब इसकी गणना कैसे करना है यहाँ पर फिर से कर लेते हैं कि ये जो अवलोकन सारणी जो आया इसमें हम गणना को लिखेंगे कैसे। ये फर्स्ट वाला देखिए, ये पहला हो गया है ना। अब क्या निकालेंगे, ए म्यू जी निकाल रहे हैं, तो ए म्यू जी में क्या करेंगे, एक्स ई बटे वाई एफ करेंगे, और इसका वैल्यू कितना हो गया two point four upon one point six हुआ। इसको दशमलव दोनों में बराबर स्थिति में है इसलिए चौबीस बटे सोलह हो गया, चार चौ सोलह, चार छक्के चौबीस, दो दूनी चार, दो तिया छः, तीन बटे दो बराबर एक दशमलव पाँच। इस तरह से इसको हल करना है। अब इस तरह से हल करते जाएंगे तो यहाँ पर देखिए दूसरे स्थिति में क्या प्राप्त हो गया, ए, ए म्यू जी जब निकाले क्या मिला हमको, एक दशमलव चार पाँच को मैं लेता हूँ, एरर वाला को लेता हूँ, ध्यान से देखिए, ठीक है। ये लेने से तो इजी हो गया, अब इसको लेकर के भी हम लोग कर सकते हैं। तीसरा कंडीशन में क्या मिला हमको, ए म्यू जी का जो मान है वह मिला एक दशमलव पाँच छः मान लिया मिलता है, अलग अलग मिलता है, तब भी हमको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे औसत निकाल लेंगे। हमने तीन प्रैक्टिकल किया इसलिए तीन का औसत निकालेंगे, यानी कि पहला उत्तर धन दूसरा उत्तर धन तीसरा उत्तर और बटे कितना तीन कर देंगे। तो ध्यान से देखते जाइए इसको, एक दशमलव पाँच धन एक दशमलव चार पाँच धन एक दशमलव पाँच छः बटे तीन, तीनों को जोड़ लेते हैं, भागी तीन, इसको भाग दे देते हैं, वन है, चाहे तो और भाग दे सकते हैं, अन्यथा ये रिजल्ट हम लोगों का मिल गया। तो इसका जो अपवर्तनांक होता है कांच का, वह कितना होता है, एक दशमलव पाँच होता है। तो इस तरह से आप गणना कर लिए, ठीक है। अब गणना करने के बाद कुछ विशेष चीजें बचती हैं। देखिए परिणाम, परिणाम क्या है, हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक एम यू जी बराबर एक दशमलव पाँच है, जो हमको यहाँ पर प्राप्त हुआ है, उसी आधार पर हम लोग क्या इसका परिणाम लिखते हैं। अब परिणाम लिखने के बाद आप कॉपी में अवश्य लिखिए कि हमको क्या-क्या सावधानी करना चाहिए ये पूरे प्रयोग के दौरान। तो ध्यान से देखिए क्या करना चाहिए, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। सभी पिनों को ड्राइंग बोर्ड के लंबवत लगाना चाहिए। आप लोग जान रहे हैं, प्रैक्टिकल को करते समय आप लोगों को बताया भी गया है कि चारों पिन जो गड़ेंगे बिल्कुल सीधा सीधा होना चाहिए, अदरवाइज आपको टेढ़ा ठीक से नहीं दिखेगा, आपका लाइन टेढ़ा हो सकता है। वस्तु पिनों तथा प्रतिबिंब पिनों के बीच की दूरी कम से कम चार पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। आप लोग देखिए यहाँ पर मैं बताता हूँ, यहाँ पर ये जो प्रैक्टिकल का आपको चित्र बना हुआ है, ये डिस्टेंस, ये pin number one P, pin number two Q, इनका जो डिस्टेंस है तीन से चार सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, इसका कहना ऐसा है। और इधर जो बाहर निकल रहा है इसका भी डिस्टेंस तीन से चार सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, ये डिस्टेंस तीन से चार सेंटीमीटर दूरी में होना चाहिए, तब जाके हमारा प्रैक्टिकल ज़्यादा अच्छे से बनेगा। ये हो गया। उसके बाद पिन लगाते समय गुटका हिलना नहीं चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर गुटका अपने ओरिजिनल पोजीशन से हिल गया, ठीक है, अपने ओरिजिनल पोजीशन से इस तरह से गुटका अगर है, अगर इसको थोड़ा सा भी हिला देंगे आप तो गुटका की स्थिति चेंज हो जाने से क्या-क्या चेंज हो जाएगा, बहुत सारी चीज़ें, इसके अभिलंब चेंज हो जाएंगे, आपतित किरण का स्थिति चेंज हो जाएगा, अगर यहाँ से यहाँ तक ऐसे आने वाले किरण हैं वो भी चेंज हो जाएंगे। तो इस तरह से ये गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। इसके लिए क्या करना है, गुटका हिलना नहीं चाहिए। आपतन कोण का मान अधिक लेना चाहिए, अधिक इसलिए लेना चाहिए, देखो मैं बता रहा हूँ यहाँ पर आपतन कोण का मान अगर आई का मान अधिक लेंगे तो ई एक्स बड़ा बड़ा मिलेगा, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर मैं और एक, अ, खींच करके बताता हूँ आप लोगों को। आपतन कोण को अगर ऐसा लेंगे, देखिए तो ये बड़ा सा मिला, तो ये जो लंबवत वाला भाग मिलेगा हम लोगों को, ये लंबवत वाला भाग ये बड़ा हुआ ना इतना, इसलिए ऐसा बड़ा होगा तो इसके मान ज़्यादातर शुद्ध आएंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि एक प्रयोग को बड़ी आसानी से आप कर सकते हैं और इसमें जो लिखा गया है स्टेप, वो सारे स्टेप आप लोग क्रमशः लिख करके अपना प्रयोग को पूर्ण कर सकते हैं और अपना फाइल बना सकते हैं। और इस तरह से प्रयोग को लिख लीजिएगा, आपका ये एक प्रयोग पूर्णतः तैयार हो गया। अब बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग बहुत अच्छे से देखें।